जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh foji. दोस्तों, cisf के अंदर अभी जो fireman पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है, इसके संबंध में बहुत से लोगों के डाउट हैं कि सर cisf के अंदर जो constable fireman से जो जवान भर्ती होता है उसका प्रमोशन होता है कि नहीं होता है, अगर प्रमोशन होता तो किस रैंक तक होता है, एक रैंक से दूसरे रैंक पे प्रमोट होने के लिए कितना समय लगता है, इसके अलावा किस रैंक के लिए ldce exam दे सकता है, यानी कि आप cisf के अंदर भर्ती होने के बाद जवान जो डिपार्टमेंटल exam होते हैं वो जो fireman का जो जवान होता है वो exam दे सकता है कि नहीं दे सकता है, अगर दे सकता है तो किस रैंक के लिए दे सकता है। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको प्रमोशन और ldce exam के संबंध में पूरी जानकारी मिलेगी। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को subscribe कर लें, वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर लें, और अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जुड़ सकते हैं और उसमें अगर आपको किसी प्रकार का डाउट हो तो टेलीग्राम ग्रुप से आप मुझे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं प्रमोशन के संबंध में। तो आगे आप constable fireman से भर्ती हो जाते हैं तो ये नहीं है कि आप life time service constable fireman पे रहेंगे, आपका प्रमोशन होता है fireman के अंदर भी। constable से आप हेड constable बनते हैं, हेड constable से एसआई, एसआई इंस्पेक्टर तक आप बन सकते हैं। लेकिन अभी वर्तमान में अगर हम प्रमोशन की कंडीशन की बात करें fireman पोस्ट के, तो fireman पोस्ट में constable से हेड constable बनने में अभी बहुत ज़्यादा समय लग रहा है। अभी वर्तमान में cisf के अंदर शायद जीडी से तो बहुत बैक में इनका प्रमोशन चल रहा है। अभी वर्तमान में 96 के अंदर जो जवान constable fireman से भर्ती हुए थे उनका अभी प्रमोशन हेड constable में हो रहा है। यानी अगर आप वर्तमान की स्थिति को देखते हुए देखें तो लगभग 26 से 27 साल एक constable से हेड constable को बनने में लग रही है। जबकि इसके अपोजिट आप जीडी की बात करें तो जीडी के लगभग 2005-6 के जवान तक, 6-7 तक के जवान हेड constable बन रहे हैं, और जो fireman से भर्ती हो रहे वो 96 में जो जवान भर्ती हुए थे वो अभी हेड constable बन रहे हैं। तो अभी वर्तमान की जो पोजीशन देखते हुए fireman का जो प्रमोशन है वो स्लो चल रहा है, लेकिन अभी 96 का जो बैच चल रहा है इसके बाद में प्रमोशन थोड़ा फास्ट हो जाएगा, क्योंकि fireman की जो वैकेंसी होती है वो हर साल नहीं निकलती है कि जैसे जीडी की एसएससी जीडी के थ्रू निकलती है। इससे पहले हर साल constable की जीडी के लिए अलग से ओपन भर्ती वगैरह निकलती रहती थी अलग अलग सेंटर में, लेकिन ऐसा नहीं है कि fireman की हर साल निकलती है। fireman की जो पोस्ट होती है कभी 3 साल में, कभी 4 साल में, कभी कभी तो 5-5 साल तक के गैप में भी निकली हुई है। इसके अपोजिट 92 से पहले तो cisf की डायरेक्ट रिक्रूटमेंट माने fireman के पोस्ट पे होती नहीं थी। इसमें जो constable जीडी से जो जवान भर्ती होते थे उनको fireman में लिया जाता था। 92 के बाद उनकी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होने लगी थी। तो अभी हेड constable इनको बनने में थोड़ा टाइम लग रहा है। तो प्रमोशन इनका हेड constable, हेड constable से एएसआई, एएसआई से एसआई, अगर आप लास्ट साठ साल तक आप सर्विस करते हैं तो सब इंस्पेक्टर पोस्ट तक आप आसानी से पहुंच जाते हैं। तो प्रमोशन आपका डाउट क्लियर होगा, प्रमोशन होता है। और आने वाली एक दो साल के अंदर ये प्रपोजल चल रहा है कि जीडी के जो जवानों का प्रमोशन होता है उन्हीं के साथ ही fireman का प्रमोशन होगा, यानी कि पंद्रह साल सोलह साल के अंदर अंदर एक कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल आप बन जाओगे। अगर आप अभी fireman पोस्ट पर भर्ती हो जाते हैं तो आप पंद्रह साल के अंदर मैक्सिमम आप हेड कांस्टेबल बन जाओगे। और अब बात करें हम ldce exam की, तो कांस्टेबल जीडी से जो जवान भर्ती होते हैं तो जीडी से भर्ती हुए जवान असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए, सब इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए ldce exam दे सकते हैं। लेकिन जो जवान fireman पोस्ट से भर्ती होते हैं वो किसी प्रकार का ldce exam नहीं दे सकते हैं। अगर आपके मन में ये सवाल होगा कि मुझे ldce exam देना है, मैं constable fireman से भर्ती होकर मैं सब इंस्पेक्टर जीडी बन जाऊंगा या असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जीडी में चला जाऊंगा, नहीं होगा ldce exam. तो ये जो ldce exam के संबंध में आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा जो आपने fireman पोस्ट से फॉर्म अप्लाई कर रखा है, इसको कितनी सैलरी मिलती है, तो उसके संबंध में मैंने वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन उसका लिंक मिल जाएगा, वो भी देख सकते हैं। इसके अलावा fireman की जो job profile कैसी होती है, क्या क्या ड्यूटी करनी पड़ती है, कितने घंटे की ड्यूटी होती है, इसके संबंध में मैंने वीडियो बना रखा है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के संबंध में जो आपके डाउट थे प्रमोशन और ldce exam को लेके, तो जहां तक मेरा आइडिया है आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपको प्रमोशन और ldce exam के संबंध में किसी प्रकार का कोई डाउट हो या इसके अलावा कोई और डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अगला वीडियो आपके कमेंट को लेकर मैं बना दूंगा या आपका कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। अगर एक संबंध में ज़्यादा कमेंट आएंगे तो उस पर वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों यही था एक छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद।